So hi everyone, Deepak Shah here. जैसा कि आप सभी सुन पा रहे हैं मेरे चैनल पे Deepak Shah trainer and entrepreneur पे एंड सुपर संडे के अंदर। बिफोर द हॉलीडे, होली के एक दिन पहले मैं कुछ थॉट प्रोसेस लेकर के आया हूँ और संडे भी है आज। सो संडे के दिन मैं आपको बताने वाला हूँ कि productive work according to time हम कैसे करें। हमें पता होना चाहिए कि एक्चुअली में हमें प्रोडक्टिव वर्क मतलब होता क्या है। प्रोडक्टिव वर्क होता है मतलब कि आपके अंदर क्या ग्रोथ हो रहा है। कोई भी काम अगर कर रहे हैं आप तो आपके अंदर कितना ग्रोथ हो रहा है, कितनी नई चीज़ें आप सीख पा रहे हैं, कितना आपका पर्सनल डेवलपमेंट हो रहा है। हम बाहर से कितने पर्सनालिटी वाइज ग्रोथ करते हैं वो ज़्यादा ज़्यादा मैटर नहीं करता। वो ज़्यादा मैटर वो करता है कि हम इंटरनली अपने आप को कितना सेल्फ इम्प्रूव कर रहे हैं, हम अपने आप को बेहतर कितना बना रहे हैं। जब अपने time के अकॉर्डिंग हमें पता होगा, जिसको बोलते हैं time management, अगर हमें time पता होगा कि अपने time का कैसे यूटिलाइजेशन करना है। सबके पास ट्वेंटी फोर आवर्स हैं डियर्स, जो भी आप मुझसे सुन पा रहे हैं सबके पास ट्वेंटी फोर आवर्स हैं, लेकिन उस time के साथ हम कैसे उसको यूटिलाइज़ करते हैं और हर सेकेंड, हर सिचुएशन, हर मिनट हम क्या नई चीज़ें लर्न कर रहे होते हैं, हम क्या नई स्किल्स डेवलप कर रहे होते हैं, वही होता है प्रोडक्टिव वर्क। प्रोडक्टिव वर्क मतलब यही होता है। और दूसरी खास बात है, प्रोडक्टिव वर्क के अंदर वो आता है जिसको बोलते हैं स्मार्ट वर्क। स्मार्ट वर्क आता है जो कि हमें प्रोडक्टिव वर्क जब हम करते हैं ना तो स्मार्ट वर्क उसमें इंक्लूड हो जाता है, जिसके साथ साथ हम आगे बढ़ते जाते हैं। प्रोडक्टिव वर्क में हम नई नई चीज़ें लर्न कर रहे होते हैं, हमारा पर्सनल डेवलपमेंट एक एक चीज़ हम लर्न कर रहे होते हैं। हमारा चाहे बॉडी लैंग्वेज होता है, चाहे हमारा थॉट प्रोसेस होता है, चाहे हम विज़न कुछ क्रिएट कर रहे होते हैं या कुछ नई चीज़ों के बारे में कर रहे होते हैं, जो भी आज की डेट में अप टू डेट चल रहा है उसके अकॉर्डिंग हम लर्न कर रहे होते हैं और उसी को लेकर के हम आगे बढ़ रहे होते हैं। That is known as the according to time we should have to do productive work. तो जब हम time का राइट यूटिलाइजेशन करेंगे तो प्रोडक्टिव वर्क भी होगा और उस वर्क में हम लर्न करेंगे तो वो जो चीज़ आप सीखोगे ना वो किसी स्कूल कॉलेज से कई गुना बेटर होती है और उससे आप लाइफ में हाईएस्ट पीक पे जाओगे। देर इज़ नो सिलेबस, आपको कोई सिलेबस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपके लाइफ में आगे बढ़ने के लिए। You have to create your syllabus. तो आप अपना खुद का एक सिलेबस बना करके आगे लाइफ में ग्रो कर सकते हैं। सो, इसी के साथ दोस्तों आपको वीडियो कैस, कैसा लगा आप मुझे कमेंट में बताएं, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। और पॉडकास्ट के अंदर आप किस नए टॉपिक पे बात करना चाहते हैं हम उस टॉपिक्स को लेकर के आने वाले हैं। अगर आपने मेरे को चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, पहली बार आए हैं तो बेल आइकन को भी हिट कर लें और सब्सक्राइब कर लें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। फेसबुक पे हैं तो फॉलो कर लें और Instagram पे हैं तो हमें फॉलो कर सकते हैं और नई चीज़ें ले सकते हैं। इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों, मिलते किसी नए वीडियो में। खुदा हाफिज़, bye bye, see you later, जय हिंद।